नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है dhananjay mishra। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे 16 अक्टूबर से संबंधित महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में। तो आइए इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वच्छ पेयजल के लिए Sujal drink for tap mission नामक योजना को लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा। अभी हाल ही में उड़ीसा सरकार ने स्वच्छ पेयजल के लिए Sujal drink for tap mission नामक योजना को लॉन्च किया है। राज्य के सभी शहरी क्षेत्रों में गुणवत्ता वाले पेयजल की 24 घंटा जो है कि आपूर्ति के लिए इस योजना को लॉन्च किया गया है। अब उड़ीसा ने लॉन्च किया है तो उड़ीसा के बारे में देख लेते हैं। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। उड़ीसा के राज्यपाल गणेशी लाल हैं। उड़ीसा में लोकसभा सीटों की संख्या 20 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 10 है। विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ सैंतालीस है और उड़ीसा में कुल 30 जिले हैं। चिल्का झील, सिमलीपाल नेशनल पार्क और भितरकनिका नेशनल पार्क ये भी आपका उड़ीसा में ही स्थित है। अभी हाल ही में उड़ीसा ने मो जीवन पहल, मो प्रतिभा पहल की शुरुआत किया है और गरिमा नामक नई योजना की शुरुआत भी उड़ीसा सरकार ने ही किया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार की पुलिस ने सेना के साथ मिलकर आतंकवाद विरोधी अभ्यास सुरक्षा कवच का आयोजन किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र। अभी हाल ही में महाराष्ट्र पुलिस ने सेना के साथ मिलकर आतंकवाद विरोधी अभ्यास सुरक्षा कवच का आयोजन किया है। इस सुरक्षा कवच का आयोजन महाराष्ट्र के पुणे के लुल्ला नगर में किया गया है। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं। महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या 48 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 19 है। विधानसभा सीटों की संख्या 288 है। विधान परिषद की सीटों की संख्या 78 है और महाराष्ट्र में कुल 36 जिले हैं। लोनार झील, अजंता और एलोरा की गुफा ये भी आपका महाराष्ट्र में ही स्थित है। महाराष्ट्र मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य है और प्रोजेक्ट प्लेटिना को भी महाराष्ट्र सरकार ने ही स्टार्ट किया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एच जेड एल के साथ मिलकर दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड जिंक स्मेल्टर स्थापित करने का घोषणा किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, गुजरात। अभी हाल ही में गुजरात सरकार ने एच जेड एल के साथ मिलकर दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड जिंक स्मेल्टर स्थापित करने का घोषणा किया है।
जे एच जेड एल इसका फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड। यह वेदांत ग्रुप की फर्म है। अब गुजरात ने किया है तो गुजरात के बारे में देख लेते हैं। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी हैं। गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं। गुजरात में लोकसभा सीटों की संख्या 26 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 11 है। विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ बयासी है और गुजरात में कुल 33 जिले हैं। कांडला बंदरगाह, गिर नेशनल पार्क और सोमनाथ मंदिर ये भी आपका गुजरात में ही स्थित है। मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन गुजरात ही करता है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में अखिल भारतीय तकनीकी परिषद ए आई सी टी ई ने छात्रों और शिक्षकों को सशक्त बनाने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, माइक्रोसॉफ्ट। अभी हाल ही में ए आई सी टी ई ने छात्रों और शिक्षकों को सशक्त बनाने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी किया है। अब ए आई सी टी ई ने किया है तो ए आई सी टी ई के बारे में देख लेते हैं। ए आई सी टी ई का फुल फॉर्म होता है All India Council for Technical Education. A I C T E का स्थापना 1945 में हुआ था। ए आई सी टी ई का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में ए आई सी टी ई के अध्यक्ष अनिल सहस्त्रबुद्धे हैं। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर study with Dhananjay Mishra search करके भी आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर प्रत्येक दिन पूर्व की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को क्विज के रूप में सॉल्व कराया जाता है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके और क्विज को सॉल्व करके अपनी तैयारी को नई दिशा दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने अपनी दूसरी कोरोना वैक्सीन एपीवा कोरोना को मंजूरी प्रदान किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, रूस। अभी हाल ही में रूस ने अपनी दूसरी कोरोना वैक्सीन एपीवा कोरोना को मंजूरी प्रदान किया है। रूस की पहली कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक वी है और रूस ने किया है तो रूस के बारे में देख लेते हैं। रूस की राजधानी मास्को है। रूस की मुद्रा रूबल है। वर्तमान में रूस के प्रधानमंत्री सॉरी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है और रूस के संसद को ड्यूमा कहा जाता है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न है, हाल ही में शोभा नायडू का निधन हुआ है, वह किस नृत्य से संबंधित थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, कुचिपुड़ी। अभी हाल ही में शोभा नायडू का निधन हुआ है। यह एक प्रसिद्ध कुचिपुड़ी नृत्यांगना थी और इनका जो है कि अभी निधन हो गया है और इनको 2001 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं।
सातवां प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने अपोलो हॉस्पिटल के साथ मिलकर ग्राहकों के लिए हेल्दी लाइफ प्रोग्राम का शुभारंभ किया है? तो इसका सही उत्तर है option number C, HDFC bank. अभी हाल ही में अब जो है कि एचडीएफसी बैंक ने अपोलो हॉस्पिटल के साथ मिलकर ग्राहकों के लिए हेल्दी लाइफ प्रोग्राम का शुभारंभ किया है। एचडीएफसी बैंक का स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। एचडीएफसी बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है और एचडीएफसी बैंक के वर्तमान में सीईओ आदित्य पुरी हैं। 27 अक्टूबर से शशिधर जगदीशन एचडीएफसी बैंक के सीईओ के रूप में पदभार संभालेंगे। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दावोस में होने वाली वार्षिक बैठक 2021 को किस देश में आयोजित करने का घोषणा किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, स्विट्जरलैंड। अभी हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो दावोस में होने वाली वार्षिक बैठक 2021 में थी, उसको अब दावोस में न करा के उसको अब स्विट्जरलैंड में आयोजित किया जाएगा और यह 18 से 21 मई 2021 में इसका आयोजन किया जाएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है, खाद्य और कृषि संगठन एफएओ की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर 75 मूल्य वर्ग का स्मारक सिक्का किसके द्वारा जारी किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है option number B, Narendra Modi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा खाद्य और कृषि संगठन की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर 75 मूल्य वर्ग का स्मारक सिक्का को जारी किया जाएगा। खाद्य और कृषि संगठन का स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुआ था और खाद्य और कृषि संगठन का हेडक्वार्टर रोम, इटली में स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 15 अक्टूबर। अभी हाल ही में 15 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस के रूप में मनाया गया है और अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस 2020 का विषय है building rural women's resilience in the wake of COVID nineteen. एक बार फिर से अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस 2020 के थीम को दोहराते हैं। थीम है building rural women's resilience in the wake of COVID nineteen. आइए अब कल का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया है। तो कल का प्रश्न था कि हाल ही में पुरुष एकल फ्रेंच ओपन का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन था option number B, Rafael Nadal. अभी हाल ही में राफेल नडाल ने पुरुष एकल फ्रेंच ओपन का खिताब जीता है और इस प्रश्न का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है: रितु ओझा जी, संजू पाल जी, शुभम खरवार जी, सर्वेश काजी जी, संदीप जी, जितेंद्र कुमार जी, कृष्णानंद यादव जी, मनीष कुमार जी, अमित कुमार जी। आइए अब आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा।
आज का प्रश्न है, हाल ही में असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूचकांक 2020 में जो है कि भारत का कौन सा स्थान है? तो इसका ऑप्शन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा तथा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको आसानी से समझ में आई होगी, किसी प्रकार की कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी महत्वपूर्ण वीडियो की अपडेट है वो आप तक सही समय पर और आसानी से पहुंचता रहे। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।